Mamata ji आपका क्या कहना है? Salman Khurshid जी आपको क्या कहना है? अभी आपके आंसू निकल रहे हैं या Sonia जी के निकल रहे हैं कि नहीं? Ariz Khan की सजा हो गई तो। और Digvijay Singh जी आपको क्या कहना है? एक ऐसी घटना को कल क्लोजर मिला है बाटला हाउस कांड में, जिसने देश की राजनीति को पिछले 22 वर्षों से बहुत प्रभावित किया है। Yesterday's conviction in the Batla House encounter is a triumph of India's judicial process, a validation of the courage shown by the Delhi police officials in containing terrorism, and a closure to the rampant vote bank politics which happened in the last 12 years. और आज मैं आपके सामने वही विस्तार से रखूंगा कि देश की सुरक्षा और आतंकवाद की लड़ाई के मामले में भी किस तरह से Congress पार्टी और बाकी विपक्षी पार्टियां आतंकवादियों के पक्ष में खड़ी हो गईं और दिल्ली के अंतर्गत एक भीषण आतंकवादी हमला हुआ था, उसमें पूरे पुलिस के हिम्मत को तोड़ने की कोशिश की गई। आपको मालूम है 13 सितंबर 2008 को दिल्ली में सिलसिलेवार धमाके हुए थे। ग्रेटर कैलाश में हुए थे, डिफेंस कॉलोनी में हुए थे, शायद कनॉट प्लेस में हुए थे, कई जगहों पर हुए थे। इसमें 39 लोग मारे गए और एक सौ उनसठ घायल हुए। It was a deadly terrorist attack. स्वाभाविक है, भारत की राजधानी दिल्ली है, 30 लोग मारे गए, एक सौ उनसठ घायल हुए। जब Delhi Police को मालूम हुआ कि इसमें Indian Mujahideen के लोगों ने यह काम किया है, तो उनकी तलाश में लगे हुए थे और उनको मालूम हुआ कि जामिया नगर के पास बाटला हाउस में वो छुपे हुए हैं, तो पुलिस प्लेन ड्रेस में वहां कार्रवाई करने गई और दो आतंकवादी मारे गए, दो भाग गए और एक बहादुर पुलिस के इंस्पेक्टर Delhi Police के मोहन चंद शर्मा उनकी गोलियों से मारे गए और दो पुलिस वाले घायल हुए गंभीर रूप से, बलवंत और राजवीर सिंह। अब कोर्ट ने क्या माना है कल के फैसले में, जिसमें उन्होंने Ariz Khan को दोषी पाया है कि भारत की एकता और अखंडता पर हमला था, यह आतंकवाद की घटना थी और लगभग 100 गवाहों की गवाही और इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस के आधार पर उन्होंने पूरे इस घटना को सही पाया है। इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस में वोट वॉइस सैंपल है, बाकी जो डिजिटल रिकॉर्ड्स होते हैं वो सब है, उसके विस्तार से मैं जाना नहीं चाहूंगा। मैं आपको जरा बताना चाहता हूं कि ये Ariz Khan साहब कौन थे। Ariz Khan उर्फ जुनैद, ये Batla House encounter के अलावे 2007 में यूपी के लखनऊ कोर्ट ब्लास्ट, फैजाबाद और वाराणसी ब्लास्ट में भी शामिल था। साल 2008 में दिल्ली, जयपुर, अहमदाबाद और यूपी के अदालतों में जो धमाके हुए थे उसके मुख्य साजिशकर्ता का नाम आरिज था। इन सभी धम-, धमाकों में 165 लोगों की जानें गईं और 535 लोग घायल हुए। In fact I can very safely say that Ariz Khan was a serial terrorist and a killer. Delhi में 30 लोग और बाकी जगह 165 लोग और उसके Indian Mujahideen संबंध थे। और आपको मुझे बताते हुए कभी पीड़ा होती है कि इसको 2018 में नेपाल से पकड़ा गया, तब यह ट्रायल हो सका। एक शाहजादा को पहले 2013 में ही सजा मिली थी और इसको पकड़ा तभी गया सघनता से जब नरेंद्र मोदी की सरकार आ गई। ये इंपॉर्टेंट जानना है। अब हम इसको एक विषय इसलिए कहना जरूरी है कि उस समय मैं राज्यसभा में विपक्ष का उपने-, उपनेता था अपनी पार्टी का, अरुण जी थे, बाकी लोग थे। मतलब मुझे आपसे कहने में कोई शंका नहीं है कि Delhi Police के कई लोगों ने हम लोगों से परोक्ष संपर्क किया कि हमें बचाइए, हमें ही हमलावर बताने की मुहिम चल पड़ी है। हम देश की सुरक्षा के लिए क्या करें? आपने Salman Khurshid का वक्तव्य सुना होगा कि Sonia गांधी को मालूम हुई इस हमले के बारे में और दो लोग आतंकवादी मारे गए तो आंखों में आंसू उनके आए थे। ये पब्लिक स्टेटमेंट है, रिकॉर्ड पर है, आज के अखबारों ने कहा है। उस समय पार्टी का मुख्य प्रवक्ता भी था स्वनाम धन Digvijay Singh, तो आजमगढ़ चले गए और उनका एक पब्लिक स्टेटमेंट था कि गोली तो यहां पर लगी है सर के ऊपर, तो वो हमला कहां से करेंगे? मैंने पूरे इस घटना को एक प्रकार से जबरदस्त संदेह में डालने की कोशिश की गई।
There was a conscious, deliberate and consistent attempt to cast serious doubt over the authenticity of this Batla House incident, designed to weaken the morale of the Delhi police and give clear support to terrorists and their design. Why? For pure vote bank politics. सिर्फ vote bank politics के लिए किया जा रहा था। मुझे याद है मैंने दिल्ली के बीजेपी दफ्तर में एक बड़ा press conference किया था, उस समय 11 अशोक रोड हुआ करता था। अगर आप लोगों ने पुराने रिकॉर्ड को देखेंगे तो मैंने कहा Sonia जी मुझे आपसे एक सवाल पूछना है कि आपकी सरकार जिसकी आप चेयरपर्सन हैं वो मोहन चंद शर्मा जी को अशोक चक्र की घोषणा देती है जो 2009 में दिया गया, और आपके महामंत्री जनरल सेक्रेटरी श्रीमान Digvijay Singh आजमगढ़ के जाकर के इस पर सवाल उठा रहे हैं, आपका क्या स्टैंड है? और मैंने दो दिन लगातार Sonia जी से सवाल पूछा, वो इतनी एम्बैरेस्ड हुई कि शायद मजबूरी में देश के दबाव में Digvijay Singh को कुछ क्लैरिफिकेशन देना पड़ा। आपको मैं एक स्टेटमेंट और पढ़ाना चाहता हूं, ये तो बहुत ही जोरदार स्टेटमेंट है। अक्टूबर 17 2008, या कहिए अक्टूबर 18 होगा, ये express news service की रिपोर्ट है। मैं इसको खाली दो लाइन पढ़ूंगा और आप सुने। On Friday, Samajwadi leader Amar Singh and Trinamool Congress chief Mamata Banerjee shared a platform in Jamia Nagar demanding a judicial probe into Batla House encounter. That was a fake encounter, and if I am proved wrong, I will stop practicing politics. I demand a judicial in- inquiry, Mamata asserted amid cheers from the audience. Mamata Banerjee ji 2013 में शाहजादे को जो एक्यूज थे उनको आजीवन कारावास हुआ और जो मुख्य अभियुक्त थे उनको आज Ariz Khan जुनैद को सजा हो गई। 15 को वो कितनी सजा हो गई बताएंगे। Mamata जी आपका क्या कहना है? क्योंकि आपने पब्लिक स्टेटमेंट में दिखा रहा हूं कि मैं पॉलिटिक्स छोड़ दूंगी। उनका सितंबर अक्टूबर 18 2008 का statement express news service का रिकॉर्ड पर है, आप देख लें। Salman Khurshid जी आपको क्या कहना है? अभी आपके आंसू निकल रहे हैं या Sonia जी के निकल रहे हैं कि नहीं? Ariz Khan की सजा हो गई तो और Digvijay Singh जी, आपको क्या कहना है? यह बहुत ही गंभीर सवाल है। बाटला हाउस कांड को Samajwadi party, BSP, Congress party, left parties, Mamata ji, इन सबों ने नेशनल इश्यू बनाया था।